नमस्कार दोस्तों, मैं वैभव आपका Horizon Academy में स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में Transition fit देखना है। इसके पहले जो वीडियो हुए थे उसमें मैंने क्लियरेंस और interference fit बताया था कि आज के वीडियो में देखना है Transition fit. तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। मैंने डायग्राम कुछ इस तरह से बनाया है। यहाँ पे होल है, होल का lower limit upper limit, shaft का लोअर लिमिट अपर लिमिट बताया, ठीक है। अभी यहाँ पे clearance fit के टाइम में मैंने बताया था clearance fit में क्या है कि आप अगर शाफ्ट हायर अपर लिमिट में मैन्युफैक्चर करते हो और होल लोअर लिमिट में मैन्युफैक्चर करते हैं, फिर भी दोनों में क्या रहता है, क्लियरेंस रहता है, इसलिए उसको क्या कहते हैं, clearance fit कहते हैं। और interference fit में क्या बताया था कि आपका जो शाफ्ट डायमीटर है वो लोअर लिमिट पे मैन्युफैक्चर किया और होल अपर लिमिट पे भी मैन्युफैक्चर किया, तो क्या होता है कि shaft size always greater than hole diameter. ये इंटरफेरेंस में है। और क्लियरेंस में क्या है कि shaft diameter is always smaller than your hole diameter. ये दो कंडीशन थे। लेकिन ये Transition fit जो है ये दोनों के बीच में आता है, मतलब क्लियरेंस और इंटरफेरेंस के मिडवे में आता है ये। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ये Transition fit जो है इसमें दोनों भी फिट आते हैं, मतलब clearance fit भी अटेंड हो सकता है और interference fit भी अटेंड होता है। तो चलिए कंडीशन देखते हैं। पहले कंडीशन देखते हैं clearance fit की। कंसिडर करो आपका शाफ्ट डायमीटर क्या हुआ, शाफ्ट डायमीटर यहाँ पे लोअर लिमिट पे मैन्युफैक्चर हुआ और होल क्या हुआ आपका यहाँ पे लोअर लिमिट पे मैन्युफैक्चर हुआ। तो क्या रहेगा यहाँ पे, दोनों में क्या रहेगा, या दोनों में गैप रहेगा, मतलब ये क्या हो गया, clearance fit हो गया, ठीक है। ये कंडीशन हो गई, मतलब शाफ्ट लोअर पे हुआ और होल भी लोअर पे हुआ। ये तो कंसिडर करो ये अपर पे हुआ तो भी क्या होता है, दोनों में क्लियरेंस रहता है। ये हुआ clearance fit. अभी इसमें interference fit कैसे आएगा। interference fit के टाइम में आपको क्या करना है, कंसिडर करो आपने शाफ्ट अपर लिमिट पे मैन्युफैक्चर किया और होल का क्या किया आपने लोअर लिमिट पे मैन्युफैक्चर किया, तो ये इन दोनों में क्या हो रहा है, इन दोनों में इतना क्या हो रहा है, मटेरियल एक्सेस है, मतलब ये दोनों क्या हो गए, फिर at the time of assembly दोनों एक दूसरे को इंटरफेयर करेंगे। इसलिए यहाँ पे क्या है, मतलब पहली केस थी वो clearance fit थी, अभी क्या हो रहा है यहाँ पे इंटरफेरेंस हो रहा है। ये टाइप का जो फिट है इसको Transition fit कहते हैं। Transition fit में और दो फिट है, एक है रिंगिंग फिट। रिंगिंग फिट मतलब क्या, जब ये रिंगिंग फिट में zero interference and zero clearance रहता है दो मेटिंग पार्ट के बीच में। जब आपको कुछ माइनर रिपेयर करना होगा तब आप क्या करते हैं, जब माइनर रिपेयर और ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं रहनी चाहिए तब क्या करते हैं आप रिंगिंग फिट इस्तेमाल करते हैं। और यहाँ पे पुश फिट है, ये पुश फिट में क्या होता है, दो जो पार्ट्स है इसके बीच में क्या होता है, थोड़ा सा क्लियरेंस लगते हैं। जब आपको दो पार्ट्स डिसेंबल करना है या ऑपरेशन में लाना है तो आप क्या करते हैं, ये पुश फिट यूज करते हैं। जैसे एग्जांपल कर लो, गियर, एक शाफ्ट पे गियर है, उसको आपको क्या करना है, चेंज करना है। ये टाइप का जब assembly रहेगा तो आप क्या करते हैं, पुश फिट इस्तेमाल करते हैं। ये रहा Transition fit. ये अब क्लियरेंस, इंटरफेरेंस और ट्रांजिशन तीनों फिट हुए। अभी नेक्स्ट इसमें जो है मैं आपको इंटरप्रिटेशन बताऊंगा। इंटरप्रिटेशन मतलब क्या है, 35 H5 G6 ये क्या होता है, ये 35 क्या होता है, H5 क्या होता है, G6 क्या होता है, ये बताने वाला हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं वैभव दुधाटे बोल के। Thank you.